आइए दोस्तों, आज हम आपको कटाव वाले चाक बनाना बताएंगे, जिसके लिए हमने ये कंट्रास्ट कपड़ा लिया है। इसमें पाइपिंग नहीं निकालेंगे। अंदर की साइड में जो हम ये हमने पेस्टिंग के ये पहले ही काट लिए हैं। किसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कटाव किस तरीके से काटे जाते हैं। ये हमने अभी काट लिए हैं। ये देखिए, ये दो पीस हैं, ये हमने ये पेस्टिंग के काटे हैं, क्योंकि कभी भी अगर आप कटाव वाले चाक बनाते हैं इसमें कटाव वाले, तो इसमें पेस्टिंग लगाना ज़रूरी है, क्योंकि पेस्टिंग लगाएंगे तो फिनिशिंग अच्छी आती है। इसमें पाइपिंग हम नहीं लगाएंगे, तो हमने ये इसके लिए ये पहले ही कटिंग कर रखा है और ये कपड़ा हमने ले लिया है कंट्रास्ट। ये देखिए, इस पर हम ये कलर लगाएंगे, येलो कलर। तो ये देखिए, हमने प्रेस भी अच्छी तरीके से इसको गर्म कर रखी है। ये देखिए, ऐसे करके इसको सबसे पहले ये पेस्टिंग चिपकाने से पहले सबसे पहले ये काम करें कि जो कपड़ा है इसको अच्छी तरीके से प्रेस से साफ़ कर लें, क्योंकि अगर एक भी सलवट रहेगी तो इसकी फिनिशिंग नहीं आएगी। अब ये देखिए, ये जो पेस्टिंग है, देखिए इधर शाइनिंग है, ये देखिए ये शाइनिंग है और इधर प्लेन है। तो प्लेन वाला ऊपर रखना है, शाइनिंग वाला जो है वो अंदर की साइड रखना है। इस तरीके से देखिए, ऐसे करके, ये देखिए ऐसे। अब प्रेस हमने अच्छी तरीके से गर्म कर रखी है, तो ये देखिए ये फटाफट चिपक जाएगी इस तरीके से देखिए। और जब ये चिपकाने से पहले इसीलिए देख लें कि शाइनिंग है, क्योंकि अगर शाइनिंग वाला साइड इस तरीके से रख गया तो प्रेस लगा देंगे ना, फिर ये सही ढंग से चिपकेगा नहीं। ये देखिए ऐसे करके हम सिर्फ आपको एक ही पल्ला तैयार करके दिखाएंगे, बाकी हम पूरी कमीज बाद में तैयार कर लेंगे, क्योंकि आजकल ये ज़्यादा चल रहा है। क्योंकि चाक के अंदर साइड से ऐसे करके देखिए, यहाँ पे इस साइड में आपको येलो नज़र आएगा, इधर से ये ग्रीन रहेगा। तो ये जब चलेंगे ना तो ये चीज़ डिजाइनिंग जैसे नहीं भी चलते तो इधर से दिखेगा, ये आगे का दिखेगा, तो बहुत अच्छा लगता है। और पाइपिंग लगाने की भी इसमें ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि वो कंट्रास्ट खुद बन जाता है। ये देखिए इस तरीके से मैं इसको अच्छी तरीके से मैं चिपका के फिर किस तरीके से बनाएंगे वो मशीन पे चल के बताएंगे आपको। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने अच्छी तरीके से चिपका के और ये काटने के बाद में एक देखिए मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया था, एक नहीं करा था। इसमें मैंने नीचे पीला ही धागा भरा है ताकि जब ये नज़र आएगा तो ज़्यादा भद्दा ना लगे, क्योंकि ग्रीन धागा ज़्यादा नज़र आएगा। ये देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे।
देखिए इसको फोल्ड करने का एक तरीका और भी है कि अगर ये आपका जो कपड़ा ऊपर वाला है जिसमें कि आप कटाव निकाल रहे हैं कमीज़ में, अगर वो बारीक कपड़ा है जिसमें कि ये कपड़ा अगर ऐसे करके ये बुकरम रहेगा तो वाइट नज़र आएगा, तो आपको बिल्कुल इसके बराबर से ऐसे करके ही लगाना पड़ता है। इसको आराम से ऐसे करके लगाएंगे, फिर बराबर से आराम से काटेंगे, फिर उसमें नज़र नहीं आएगा, क्योंकि ये कपड़ा मोटा है तो इसके नीचे ऐसे रख भी देंगे तो भी बुकरम नहीं दिखेगा। तो आप इसको ऐसे करके भी लगा सकते हैं। ये देखिए ये जो है ये पल्ला है और ये जो हमारा मार्जिन जो है इसमें इतना है जहाँ से हमारी ये दबाव आएगा, तो इसको बिल्कुल हम यहाँ पे ही ऐसे चाक को रखेंगे इस तरीके से। और ये देखिए इस तरीके से ऐसे करके ये पकड़ेंगे। पकड़ने के बाद में ये जो है देखिए ये वाली सिलाई ये अंदर की साइड में एक्स्ट्रा है, इसको इस तरीके से लगाएंगे। देखिए नीचे येलो ही धागा है इसमें इस तरीके से, और इसको देखिए ऐसे करके जो जितनी करनी है ये हमारी निकल रही है। मार्जिन जितना हमने कपड़े में रखा है उसी हिसाब से देखिए इसको आराम से ऐसे करके सिलाई लगाएंगे बराबर से बिल्कुल इसके। ये देखिए ऐसे करके सिलाई भी हमने छोटी कर रखी है, क्योंकि जब ये कटाव वगैरह पे अगर सिलाई लगाएं तो छोटी लगाएं, ताकि धागा इसमें कई बार होता है ऐसा कि कट लग जाता है तो वो खुल जाता है। अगर छोटी सिलाई होगी तो अगर कट भी लग जाएगा तो वो जल्दी पूरा नहीं खुलता है, तो आप उसको दोबारा से सिलाई लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि इस तरीके से अगर चाक बनाएंगे तो उसमें एक चीज़ ये है कि आपका कंट्रास्ट अंदर से नज़र आएगा, वो पहनने के बाद में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है आजकल। इस तरीके से देखिए बिल्कुल आराम से इसकी गुलाई बिठाएं, क्योंकि अगर गुलाई नहीं बैठेगी तो ये अच्छे कटाव नहीं निकलेंगे, फिर कोने निकल आएंगे कहीं कहीं से। ये सिर्फ वीडियो में दिखाने के लिए मैं इतनी आराम से लगा रहा हूँ, नहीं तो फिर हमारे हाथ ज़रा थोड़े से वैसे भी तेज़ चलते हैं। वही है कि अगर थोड़ा बहुत उन्नीस बीस हो जाएगा हम खोल लेते हैं, इसमें मैं नहीं चाहता कि सिलाई खोलना पड़े। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये देखिए यहाँ पे बराबर से लगा के और इस सिलाई को ऐसे करके सीधा कर देंगे। सीधा करने के बाद में ये देखिए ये मार्जिन जो है इस तरीके से ये काटेंगे। एक पैर, एक पैर से भी थोड़ा सा कम है ये। ये जो चाक में कटाव हैं ये पाइपिंग भी लगती है, वो भी सुंदर लगते हैं। इस तरीके से भी आजकल चल रहा है कि इस तरीके से भी बहुत सुंदर लगते हैं, क्योंकि जब चलने पे नज़र आता है अंदर से कंट्रास्ट तो अच्छा लगता है। आप इस तरीके से अगर बनाएंगे तो बहुत अच्छे लगेंगे। एक बार ट्राई ज़रूर करें। और वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें, क्योंकि देखिए यही हमारी मेहनत होती है। और अगर आपको कोई भी बात ऐसी आती है जो आपके समझ नहीं आती है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि आप बताएंगे तो हमें उससे पता चल जाएगा कि आपको क्या समझ नहीं आ रहा है, हमें और किस तरीके से इसमें बेहतर तरीके से सिखाना चाहिए। क्योंकि ऐसा नहीं है कि हर चीज़ मैं आपको सिखाऊं परफेक्ट से बता दूं और ना समझ आए। ये देखिए ये थोड़ी सी सिलाई हट गई थी तो मैं इसको बराबर कर लेता हूँ। ये देखिए अब इसको इस तरीके से निकाल के ये देखिए बड़े आराम से निकल जाते हैं। अगर आप सिलाई लगा लेंगे सही करके तो निकलने में देखिए कोई ऐसी दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए इस तरीके से ये निकालने के बाद मैं इसको मैं इसी तरीके से प्रेस लगा लूँगा, इसी तरीके से और पल्लों में भी लगा लूँगा और मैं आपको दिखाता हूँ इसको प्रेस लगाने के बाद। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने चारों पल्ले इस तरीके से देखिए पलट लिए हैं। ये देखिए बिल्कुल ऐसे करके बराबर से ऐसे करके। अब इसको देखिए ये फ्रंट है और ये बैक है, ये भी मैंने इस तरीके से पलट लिया। इसको देखिए मैं अब ये साइड जोड़ के आपको दिखाता हूँ कि ये इसकी लुक किस तरीके से आएगी। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे देखिए ये चीज़ें ये इस तरीके से पकड़ लेंगे। पकड़ने के बाद में ये जो जगह है यहाँ पे ये जो कपड़ा हमने अंदर की साइड में वो कर रखा है, इसको इतना हटा के लगाएंगे यहाँ पे। वो हटा के क्यों लगा रहे हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा, हटा के लगाने का तरीका किस लिए हटाया है। ये देखिए ऐसे करके, ये ऐसे करके ये यहाँ से दो सूत के करीब ये हटा देंगे इसको और ऐसे करके ये पक्का कर देंगे। पक्का करने के बाद में देखिए जो हटा के लगाया है ना, अब ये जो आप पहनेंगे, आप पहनने के बाद में ये जो हमारे चाक हैं, ये ऊपर वाला चाक ऐसे करके चढ़ जाएगा हल्का सा। ये देखिए इस तरीके से आएगा, क्योंकि जब वो पहना जाएगा स्ट्रेट घेरा होता है तो ये चीज़ ऐसे करके आएगी। जब ये चलने पे इधर से ऐसे करके उठेगी और इधर से ऐसे करके, तो ये इस तरीके से आएगा। तो ये यहाँ पे इसलिए इतना वो छोड़ा जाता है, क्योंकि अगर यहाँ पे ऐसे करके हमने यूँ करके चढ़ा दिया तो ये बहुत ज़्यादा इसके ऊपर ऐसे करके चढ़ जाएगा। तो इतना हटा के लगाएं, क्योंकि अगर कभी भी यहाँ से लूज टाइट करना पड़ेगा, यहीं से लूज करना पड़ेगा, टाइट भी आप यहाँ से करके फिर इसको ऐसे करके चढ़ा सकते हैं। तो इसी तरीके से ये देखिए ये दूसरी साइड भी ये देखिए ऐसे करके, और ये इतना यहाँ पे पक्का कर लें अच्छी तरीके से। ये देखिए ये बिल्कुल इस तरीके से ले लेंगे। ये देखिए, और ये जो है धागा इसको काट लें और ये एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है इसको भी ऐसे करके काट दें। और ये काटने के बाद में अभी देखिए एक सिलाई में एक्स्ट्रा और लगा लूँगा और ये घेरा फोल्ड करके मैं आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने इसकी साइड जोड़ दी है, गला हम बाद में बना लेंगे। तो ये इस तरीके से देखिए इसकी ये लुक आएगी जब आप पहनेंगे तो पहनने के बाद में जब ये चलेंगे तो इस तरीके से ये चीज़ नज़र आएगी। ये देखिए मैं इसको आपको उठा के भी दिखा देता हूँ। जब आप पहनेंगे तो ये कुछ इस तरीके से इसके चाक ये नज़र आएंगे। देखिए ये ये कटाव आ गए और जब ये पूरी तरीके से ऐसे पहनेंगे तो पहनने के बाद में ये जो जगह है यहाँ से जो ऐसे करके और ये इस साइड से देखिए ऐसे करके ये चीज़ नज़र आएगी पहनने के बाद में। ये देखिए इस तरीके से आप चाहे तो पाइपिंग भी लगा सकते हैं, पाइपिंग वाला भी बना लें। इसमें ही पाइपिंग वाला बनाएंगे तो ये जो पट्टी हमने येलो वाली अंदर लगाई है ये सेम की लगानी है, पाइपिंग यहाँ पे ही लगानी है। ये देखिए इस तरीके से तो बड़े आसानी से और बड़ी अच्छी तरीके से इसको आप बना सकते हैं। मगर इसमें पेस्टिंग का ज़रूर यूज करें, क्योंकि पेस्टिंग से जो है थोड़ा सा चाक जो है ना, थोड़ा सा ये कटाव जो है इसका चाक का हार्ड रहेगा, क्योंकि अगर बुकरम अगर आप यूज कर लेते हैं तो धुलने के बाद में भी थोड़ा ख़राब हो जाता है, ये धुलने के बाद में भी थोड़ी देर रुका रहता है। तो आप इसी तरीके से देखिए आराम से आप बना सकते हैं फिनिशिंग के साथ में। तो वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें और Subscribe करना ना भूलें। Thank you for watching.